हर हर महादेव। शांडिल्य गोत्रीय ब्राह्मण एक बीकानेर से हैं, रवि पुरोहित जी। इन्होंने बहुत सुंदर प्रश्न किया है कर्क चतुर्थी से संबंधित। इनका कहना है कि कृपा करके शीघ्र करवा चौथ के व्रत के बारे में बतलाएं। आजकल करवा चौथ को फिल्मों की तरह से लोग करते हैं, जैसे कि छलनी में मुंह देखना पति आदि का, क्या ये शास्त्रीय है? क्या कन्याएं विवाह से पूर्व ही, सगाई होने के बाद ही करवा चौथ करने लगती हैं, कि क्या ये ठीक है? करवा चौथ के बारे में मतलब पूछना चाहते हैं, क्या विधि निषेध है? देखिए, पहले आप कुछ प्रश्न सुनिए कि करवा चौथ से संबंधित यानी कर्क चतुर्थी से संबंधित हम किन किन विषयों पर बतलाएंगे। देखिए, कर्क चतुर्थी व्रत शास्त्रीय है या अशास्त्रीय? यदि करवा चौथ व्रत शास्त्रीय है तो किस शास्त्र में वर्णित है, ये मैं अभी आगे बतलाऊंगा। तथा करवा चौथ व्रत में क्या कन्याएं भी अधिकृता हैं या विधवाओं को भी करवा चौथ व्रत करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तथा यदि कोई पतिपुत्रवती सौभाग्यवती भी है लेकिन वो ऋतुमती हो गई, रजोदर्शन हो गया या परिवार में आशौच है, तो क्या वो व्रत कर सकती है? कर्क चतुर्थी व्रत में फिल्मों की तरह जो कुछ गलत पद्धति से कुछ जुड़ गया है, क्या पति का मुख छलनी में देखना चाहिए? तथा करवा चौथ व्रत का विधान क्या है? कर्क चतुर्थी व्रत कैसे करना चाहिए और इसमें क्या दान करना चाहिए? किस किस देवता की पूजा करनी चाहिए? तथा इसकी कथा का संक्षिप्त सार क्या है, कहाँ कथा है ये, इत्यादि बिंदुओं पर शास्त्रीय ढंग से आप श्रवण करें।
हमारे यहाँ एक बहुत परम प्रमाणित ग्रंथ है व्रत पर्वों से संबंधित, वो है श्री व्रतराज ग्रंथ। विद्वानों में इसका बड़ा आदर है। इसमें वामन पुराण का उद्धरण देते हुए और कर्क चतुर्थी से संबंधित सब विवरण लिखा हुआ है। तो इसमें से देखें, देखो क्या कहते हैं ये। कर्क चतुर्थी व्रतम। अब कर्क चतुर्थी व्रत के बारे में बतला रहे हैं। अथ कार्तिक कृष्ण चतुर्थ्याम अथवा दक्षिण देशे आश्विन कृष्ण चतुर्थ्याम कर्क चतुर्थी व्रतम। उत्तर भारत के समयानुसार कार्तिक कृष्ण चतुर्थी में और दक्षिण भारत के समयानुसार आश्विन कृष्ण चतुर्थी में ये व्रत किया जाता है। व्रत तो कार्तिक में ही होगा, यहाँ के हिसाब से दिन तो वही है। दक्षिण वाले उसको आश्विन कहते हैं और उत्तर वाले हम लोग जो है उसको कार्तिक कहते हैं। तो उसका व्रत है, उसमें ये उस चतुर्थी में कार्तिक कृष्णा चतुर्थी में कर्क व्रत किया जाता है। तो कौन करे इसको? तो कहते हैं अथ स्त्रीणाम एव अधिकारः। इस व्रत में स्त्रियों का ही अधिकार है, केवल सौभाग्यवती स्त्रियां ही इस व्रत को करती हैं। कन्याओं को इस व्रत को नहीं करना चाहिए और विधवाएं भी इस व्रत को करती हुई नहीं देखी गई हैं। मुख्य रूप से जो है सौभाग्यवती स्त्रियां इस व्रत को करती हैं। विवाह होने के बाद जो है बहनें इस व्रत को कर सकती हैं। तासामेव फलश्रुते, क्योंकि उनका ही जो है फल श्रवण किया गया है, फलश्रुति में उनको ही कहा गया है। तो इस व्रत को कैसे करें? आचम्य मास पक्षाद्युल्लिख्य, सुबह जो है जिस व्रत को करना हो तो आचमन करके और संकल्प में देश कालो संकीर्त्य, देश काल का उच्चारण करके और ये बोलें, ये कह करके संकल्प लें कि मम सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्तये कर्क चतुर्थी व्रतम करिष्ये। मुझको सौभाग्य की प्राप्ति हो, पुत्र और पौत्रादि की प्राप्ति हो, स्थिर कीर्ति की प्राप्ति के लिए आज मैं कर्क चतुर्थी व्रत को करूंगी। ऐसा वो जो है संकल्प करे प्रातः काल का। अब व्रत कैसे करना चाहिए उसका विधान बतला रहे हैं, देखिएगा। इति संकल्प, ऐसा संकल्प करके और दिन में ही ये पूजन करना है, बतला रहे हैं। बटम विलिख्य, वट वृक्ष को बनाए, या तो किसी यज्ञीय काष्ठ से बने हुए पट्टे पर या किसी चौकी पर वस्त्र आदि बिछा करके या श्वेत चूर्ण बिछा करके वहां जो है एक वट वृक्ष का यानी बरगद के वृक्ष का निर्माण करे, वट वृक्ष को बनाए चंदन आदि से। और तदस्ता शिवम, और उसके नीचे चंदन आदि से शिव जी का जो है लेखन करे, शिव जी को बनाए, अंकित करें। गणपतिम षण्मुखायुतम गौरींच लिखित्वा, और गणेश जी को और कार्तिकेय को और गौरीम च लिखित्वा, गौरी को, यानी कि शिव, पार्वती और कार्तिकेय और गणेश जी, इन चारों का जो है इसमें चित्रण करे। उसके नीचे बरगद के नीचे इन चारों को बनाए लिखित्वा। और षोडशोपचार ही पूजये, षोडशोपचार से पूजा करें। तो पूजन का जो विधान है, यथालब्ध उपचार ही, षोडशोपचार ही, पंचोपचार ही, दशोपचार ही आदि उपचार ही पूजये। तो अब पूजन के बाद प्रार्थना क्या करें, तो देखो बतला रहे हैं, पूजन का मंत्र भी बतला रहे हैं। पूजा मंत्र नमः शिवायै सर्वाण्यै सौभाग्यं संततिं शुभां प्रयच्छ भक्तियुक्तानां नारीणां हर वल्लभे। इस तरीके से भगवती गौरी की प्रार्थना करें और उनकी पूजा करें। इत्यनेन गौरियाः, इस मंत्र से गौरी का। ततो नमोन्त नाम मंत्रेण नमः और चतुर्थी लगा करके नाम मंत्रों के द्वारा शिव षण्मुख गणपति नाम पूजा कार्या। शिव गणपति और षण्मुख कार्तिकेय की पूजा करनी चाहिए। यानी शिवाय नमः कह करके शिव जी का, गणपतये नमः कह करके गणपति का, और षण्मुखाय नमः कह करके कार्तिकेय का पूजन करना चाहिए। ततः सपक्वान्नाक्षत संयुक्तान 10 करकान ब्राह्मणेभ्यो दद्यात्। कह रहे हैं 10 कर्क करुओं का, 10 करुओं का दान करना चाहिए ब्राह्मणों को, एक सौभाग्यवती स्त्री को 10 करुए। और कैसे? सुपक्वान्नाक्षत, और उस करुए के साथ में बने हुए पकवान अपूप आदि रख करके, पूरी अपूप जो भी पकवान हो उन पकवानों को लेकर के और चावलों को लेकर के इनसे युक्त 10 करकान ब्राह्मणेभ्यो दद्या, 10 करुओं को ब्राह्मणों को दान करना चाहिए, दक्षिणा भी देनी चाहिए। लिखा हुआ है अगर दान देने के बाद में दक्षिणा नहीं देते हैं तो वो दान में न्यूनता हो जाती है। दान की प्रतिष्ठा के लिए और दान का संपूर्ण फल प्राप्ति की कामना के लिए बाद में दक्षिणा भी दी जाती है। ततः माने इसके बाद पिष्टकन नैवेद्यम भोग्यम सर्वम निवेदये, और इसके बाद फिर जो है देवता के लिए पिष्टक यानी चूरमा आदि का भोग लगाना चाहिए। पिष्टक नैवेद्यम भोग्यम सर्वम निवेदये, जो और भोजन करने के जो भी भोज्य पदार्थ हों उन सभी का भोग लगाना चाहिए। ये सब पूजन कर लेवे। इसके बाद जब चंद्रोदय हो जाए, ततश्चंद्रोदयोत्तरम चंद्रार्घ्यम दद्यात्, फिर जब चंद्रोदय हो जाए तो फिर चंद्र को अर्घ देना चाहिए। तो ये पूजन जो बतलाया गया है शिव शिवा और गणपति षण्मुख का, ये दिन में पूजन कर सकते हैं अथवा सायंकाल को पूजन कर सकती हैं। और पूजन करने के बाद जब चंद्रोदय हो तब चंद्रमा के लिए अर्घ देना चाहिए। ये जो है पूजन की इसमें विधि है। और अपने पति का भी पूजन करें और पति को भी संतुष्ट करें, ये सब विधान भी है। इसमें कहीं भी ये विधान नहीं आया है कि छलनी में पति का मुख देखें, ऐसा नहीं है। मुख्य रूप से जो क्रियाएं शास्त्र से विरुद्ध नहीं है उनको किया जा सकता है। कई जगह बोले पति के हाथ से पानी पिएंगे, ये करेंगी तो ठीक है, ये कहीं निषेध नहीं है कि पति के हाथ से जल नहीं पिए, पर वो छलनी में दीपक देखना, ये करना, तो ये तो निषिद्ध ही है। छलनी में पति का मुख देखना तो ये ठीक नहीं है, इसलिए जो है ये परंपरा ठीक नहीं है। कहीं भी शास्त्रों में नहीं लिखा है कि छलनी में पति का मुख देखा जाए। इसकी जो कथा है उस कथा में जो है यही दर्शाया गया है कि ये वामन पुराण का है। देखिए जैसे मैंने बतलाया था कि भाई ये कहाँ से है, तो इसमें व्रतराज ग्रंथ में वामन पुराण का, इति श्री वामन पुराणे कर्का विध चतुर्थी व्रतम संपूर्णम, ये सब इसमें दी गई है। इसका जो है कथा का संक्षिप्त वर्णन इस प्रकार है कि शाकप्रस्थपुर के वेद धर्मा ब्राह्मण की एक विवाहिता पुत्री थी जिसका नाम था वीरवती, है ना, वीरवती। तो वीरवती के 7 भाई थे और उसका इसी वर्ष विवाह हुआ था। तो उसने भी अपनी भाभियों के साथ में व्रत को किया, पर वो बिना कुछ खाए पिए बहुत ही उसका मुख शुष्क हो गया और बेहोश होने लगी और वो गिर पड़ी। ये सब देख करके उसके भाई से नहीं रहा गया और वो सुदूर एक वृक्ष पर चढ़ गया और वहां वृक्ष पर एक लूका माने जलता हुआ एक मिसाल टाइप की और उसको दिखाया, उसको लूका कहते हैं। हस्ते चोलकाम समादाय ज्वलंतीम स्नेह पीड़िता भगिन्यै दर्शयामास चंद्रम व्याजोदितम तदा। हस्ते चोलकाम, हाथ में उल्का माने लूका लेकर के, और ज्वलंतीम स्नेह पीड़िता, स्नेह उस जलती हुई यानी जो घबराती हुई परेशान हुई अपनी बहन के लिए, जो कि स्नेह से पीड़ित होकर के उस भाई ने भगिन्यै दर्शयामास, भगिनी के लिए दिखाया, बहन के लिए। अरे भाई देखिए बहन जी, आप जो परेशान हो रही हैं, जो दीप चंद्रमा निकल आए, आप जो अर्घ दे दीजिएगा। चंद्रोदयम तम अज्ञाय, यद्यपि वो जानती नहीं थी कि चंद्रोदय हो गया है, वो बिना जाने ही उसको ही चंद्रमा मान करके अर्घ्यम दत्वा विधानता, उसने जो अर्घ दे दिया विधि पूर्वक, अर्घ तो विधि पूर्वक दिया, लेकिन उसका परिणाम बड़ा गलत हुआ। तद्दोषेण मृतस्त्वस्याः पतिधर्मश्च दूषितः पतिम तथा विधिम दृष्ट्वा शिवम अभ्यर्च्य सा पुनः। तो इसके दोष के कारण उसका जो है पति मृत हो गया। फिर उसने जो है भगवती गौरी की आराधना की, पुनः इस व्रत को किया, तो पति भगवती शची की कृपा से वो जीवित भी हुआ। ये भी विधान है इसमें। तो इस दृष्टि से कि अब किसी में जो है कहीं कहीं वर्णन ऐसा आता है कि उसने, उसके भाई ने वो दीपक को एक चलनी में रख करके, छलनी में रख करके पेड़ पे से दिखा दिया था, ताकि वो छलनी गोल होती है और उसमें वो दीपक रखा हुआ था, तो उस बहन को ऐसा लग रहा था कि माना कि चंद्रमा निकल आया और उसने अर्घ दे दिया। अब वो इसी को वो चलनी से पति का मुख देखेंगी, ये सब करेंगी, तो ये सब ठीक नहीं है। मुख्य रूप से व्रत का विधि, व्रत का विधान वही करना चाहिए जो शास्त्रों में वर्णित है। एक बात और, जैसे कहा था कि जो माताएं बहनें यदि ऋतुमती हैं कर्क चतुर्थी पे या किसी भी व्रत आदि में, तो व्रत तो वे करें, व्रत का जो विधान है वैसा वे ही करें, और तत्संबंधी जो पूजन है शिव शिवा गणपति और षण्मुख आदि का, तो उनका पूजन और वृक्ष के नीचे बिठा करके उनके पतिदेव करें अपनी पत्नी के निमित्त, और अर्घ्यदान भी पति ही देवें, और व्रत वो पत्नी रह सकती हैं, बहनें माताएं रख सकती हैं। ये इसमें कर्क चतुर्थी का व्रत है और ये सब शास्त्रीय है। हमारे यहाँ ये व्रत जो है ऐसा नहीं है कि जैसे संतोषी माता का व्रत और केवल सीरियलों में ही है और शास्त्रों में नहीं है, ऐसा ये व्रत नहीं है। इस पर कई लोग जो है टीका टिप्पणी करते हैं, वो उनका ऐसा कहना ठीक नहीं है। ये शुद्ध शास्त्रीय और वामन पुराण में है। पद्धतिकारों ने, निबंधकारों ने और निर्णय देने वाले ग्रंथों में भी इसका विधिवत निर्णय प्राप्त है। हर हर महादेव।